हेलो गाइस, आप देख रहे हैं SK11 EXPERT का यूट्यूब चैनल। और आज की इस वीडियो में हम यहां पर बात करने वाले हैं जो आपको यहां पर स्कॉटलैंड वर्सेस डेनमार्क के बीच में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से जो यूरोप क्वालिफायर चल रहा है गाइस, उसका 16 मैच जो आपको कल खेला था दिखने वाला है। इस मैच के बारे में हम एकदम अच्छे से डिटेल में बात करने वाले हैं। इस मैच के रिलेटेड गाइस आपको हर बात इस वीडियो में जानने को मिलेगी जो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी गाइस। और इस वीडियो को देखने के बाद आप आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी टीम बनाने में, आप और आप बहुत अच्छा कर पाएंगे, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बाकी वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस मैच की फाइनल टीम अपडेट आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। तो अगर आप अभी तक ज्वाइन नहीं हुए हैं तो आप ऑलरेडी काफ़ी लेट हैं गाइस। फटाफट से इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में जाए, वहाँ पर आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। उस लिंक पर क्लिक करें, हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करें। बाई चांस अगर डिस्क्रिप्शन वाला लिंक काम नहीं करता है फिर आप अपने टेलीग्राम में जाएं, सिंपली सर्च करें at the rate S K eleven expert, capital letter में आप सर्च करिएगा विदाउट स्पेस। उसके बाद गाइज आपको हमारा ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा जिसमें ऑलरेडी यहाँ पर सैंतीस सौ के लगभग लोग ज्वाइन हैं, तो आपको भी ज्वाइन कर लेना है। अब चलिए गाइज इस वीडियो को मैं यहाँ पर स्टा-, स्टार्ट करता हूँ, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर हम स्कॉटलैंड टीम के बारे में बात करते हैं। तो स्कॉटलैंड की टीम टूर्नामेंट में एकदम अच्छे से डोमिनेट करके खेली है, स्पेशली लास्ट दो मैचेस में तो गाइज एक तरफा ये जीती है, ठीक है। अच्छी टीम है, स्ट्रॉन्ग टीम है। अनफॉर्चुनेटली ये गाइज वर्ल्ड कप में क्वालिफाई नहीं कर पाई, जो अभी ओडीआई वर्ल्ड कप होने वाला है उसमें, ठीक है। लेकिन गाइज बहुत अच्छा खेली थी क्वालिफायर्स में अभी रिसेंटली भी, ठीक है। वो तो इनका लक अच्छा नहीं था, ठीक है, वरना गाइज डेफिनेटली स्कॉटलैंड की टीम आपको वर्ल्ड कप में इस साल खेलती दिखती, ठीक है। फिर भी टीम अच्छी है और बहुत अच्छा कर रही है। और मेरे हिसाब से गाइज मे बी इस मैच में हो सकता है, जैसे लास्ट मैच में, आ, जिन प्लेयर को ज़्यादा मौका नहीं मिला था उनको यूज किया था इस टीम ने, ठीक है। तो मे बी हो सकता है इस मैच में कुछ और, अ, जिन प्लेयर को अच्छे से यूज़ नहीं हुआ है उनको भी टीम यूज़ करे, क्योंकि स्ट्रॉ-, यहाँ पर, अ, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम के खिलाफ मैच नहीं है, ठीक है। तो टीम में भी ये कर सकती है। अभी के लिए ये प्लेइंग इलेवन खेल रहा है गाइस, और, अ, लगभग सारे मैचेस में यही प्लेइंग इलेवन खेला है, बस एक चेंज हुआ है, ठीक है। Matthew Cross I think injured है, जिसके चलते लास्ट के मैच, लास्ट मैच नहीं खेले थे और उनकी जगह थॉमस मैकिनटॉश खेले थे, वरना मेरे हिसाब से अगर मैथ्यू क्रॉस फिट होंगे तो वही खेलने चाहिए, ठीक है। बाकी अभी तक Chris Sole, Hamza Tahir, Jack Jarvis, इन तीनों प्लेयर को मौका नहीं मिला है। मे बी हो सकता है इस मैच में मौका मिल जाए। स्पेशली मुझे high chances Chris Sole and Hamza Tahir के लग रहे हैं, ठीक है। तो नीचे अभी हम सारे प्लेयर के करियर का स्टैट्स देखेंगे, तो उसमें आप क्रिस सोल एंड हमजा ताहिर के स्टैट्स पर स्पेशल फोकस करिएगा, ठीक है। अब गाइज अगर आप चारों मैचेस का यहाँ पर बैटिंग का परफॉर्मेंस देखेंगे प्लेयर्स का, तो इनके जो दोनों ओपनर हैं जॉर्ज मुंसे और ऑली हैरिस, दोनों बहुत अच्छा रहे। जॉर्ज मुंसे ने अभी तक 29, 33 एंड हंड्रेड, 132 तीन इनिंग बहुत अच्छी खेली है। ऑली हैरिस का देखेंगे तो 72, 127, दो इनिंग इनकी अच्छी आई है, तो दोनों प्लेयर काफ़ी अच्छे रहे। बाकी ब्रेंडन मैकुलम, ठीक है, जब से इनको वन डाउन भेजा गया है लास्ट दो मैचेस से अच्छा खेल रहे, 96 के थर्ड मैच में और रिसेंट मैच में भी Not out. बाकी रिची वेरिंगटन ये भी काफ़ी अच्छा खेले, तीन मैच में बैटिंग आई है, तीनों में कंसिस्टेंट है, sixty, thirty four and forty not out, ठीक है। बाकी माइकल लिस की जितनी भी बैटिंग आई है उसमें thirty eight not out, four not out, काफ़ी तेजी में ये रन करना जानते हैं गाइस, मेन फिनिशर है टीम के। बाकी क्रिस ग्रीव्स की एक मैच में बैटिंग आई है जिसमें इन्होंने तीस नॉट आउट किए हैं और मार्क वाट की भी एक मैच में बैटिंग आई है जिसमें इन्होंने इकतीस नॉट आउट यहाँ पर किए हैं, ठीक है। तो सारे प्लेयर्स का लगभग यहाँ पर परफॉर्मेंस बैटिंग से काफ़ी अच्छा रहा है। अब गाइज यहाँ पर अगर आप बॉलिंग पर आएंगे तो ये इनका बॉलिंग का लेखा जोखा है अभी तक चारों मैचेस का। अभी तक अगर देखेंगे तो इनके टॉप विकेट टेकर है गैविन मेन, बहुत अच्छी इन्होंने बॉलिंग कराई है, ठीक है, विकेटें निकाली है, बारह बारह ओवर डालकर इनके पास ग्यारह विकेट है। बाकी गाइज यहाँ पर साफियन शरीफ के पास बारह ओवर की बॉलिंग में सात विकेट है, मार्क वाट के पास नौ ओवर की बॉलिंग में छः विकेट है, ब्रैडली करे के पास बारह ओवर की बॉलिंग में चार विकेट है। मे बी इस मैच में हो सकता है ब्रैडली करे की जगह क्रिस सोल या फिर हमजा ताहिर खेल जाए, ठीक है। ये चेंज मेरे हिसाब से होना चाहिए। अब देखते हैं टीम क्या करती है। बाकी ब्रेंडन मैकुलम ज़्यादा बॉलिंग नहीं करे, ठीक है, वैसे ये बॉलिंग करना जानते हैं गाइस, अभी तक चार ही ओवर की बॉलिंग की है, लास्ट मैच में एक ही एक भी ओवर नहीं डाला और एक विकेट मिला है। क्रिस ग्रीव्स ने लगभग सात ओवर की बॉलिंग की है जिसमें इनको दो विकेट मिला। माइकल लिस जिनको बॉलिंग नहीं मिला था, लास्ट मैच में इनका यूज हुआ, ठीक है, इन्होंने तीन ओवर डाला और तीन विकेटें भी लेकर गए, ठीक है। और गाइस साथ में मैंने लास्ट मैच के ओवर भी लिख दिए हैं जिससे आपको ये पता चलेगा इस टीम के डेथ बॉलर कौन से। लास्ट मैच इनका यहाँ पर वीक टीम के साथ था गाइस, तो इन्होंने सारे बॉलर्स को यूज कर लिए, ठीक है। और डेथ बॉलर का भी नाम आपको नहीं दिखेगा क्योंकि पूरे बीस ओवर इनको नहीं डालने पड़े। नॉर्मली गाइस डेथ में दो ओवर मार्क वाट डालते हैं इनके स्पिनर, और ये सबसे मेन बॉलर है। बाकी एक ओवर आता है साफियन शरीफ का और एक ओवर आता है गैविन मेन का, ठीक है। तो ये बात का आप ध्यान रखिएगा। अब आगे बढ़ते हैं गाइज, यहाँ पर हम सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ पर आते हैं, ठीक है। ये आप यहाँ पर देख रहे हैं स्कॉटलैंड के हर एक प्लेयर का टी ट्वेंटी आई करियर का स्टैट्स, ठीक है। किसी भी प्लेयर का गाइज यहाँ पर स्टैट्स मिस नहीं है, हर एक प्लेयर के बारे में आप एकदम अच्छे से जानकारी ले सकते हैं। और मैंने जैसा कि आपको बोला था कि यहाँ पर आ, क्रिस सोल और हमजा ताहिर, इन दोनों के खेलने के चांसेस हैं, तो आप इनके स्टैट्स पर फोकस करिए, ठीक है। अगर दोनों का स्टैट्स देखेंगे तो यहाँ पर गाइज हमजा ताहिर का स्टैट्स अच्छा है, पंद्रह मैच में तेईस विकेट है, ठीक है। बाकी क्रिस सोल के पास आठ मैच में पाँच ही विकेट है, ठीक है। तो हमजा ताहिर एक स्पिनर है गाइज, और वैसे भी गाइज स्पिनर्स को जो टीम है फॉरेन टीम वो उतना अच्छा नहीं खेल पाती है, तो बाई चांस अगर हमजा ताहिर आते हैं तो अच्छे डिफरेंशियल बन जाएंगे, ठीक है। ग्रैंड लीग में तो आप मस्ट ट्राई कर ही सकते हैं, ठीक है गाइज। बाकी हर एक प्लेयर का स्टैट्स है, आप सब क्या एकदम अच्छे से देख सकते हैं और सबके बारे में एकदम डिटेल में जान सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं गाइज, यहाँ पर हम डेनमार्क की टीम पर आते हैं जो कि यहाँ पर उतनी स्ट्रॉन्ग टीम नहीं है और सच बताऊं तो 99% ये मैच स्कॉटलैंड ही जीतने वाली है। फिर भी गाइस डेनमार्क सरप्राइज कर सकती है, कुछ इनके अच्छे प्लेयर्स हैं, ठीक है, जिन पर आपको यहाँ पर फोकस करना है, बाकी प्लेयर पर ध्यान नहीं देना है, ठीक है। अभी डेनमार्क टीम के बारे में बात करूँ तो चार मैचेस के लिए जिसमें एक जीती है और तीन हारी है, तो इनका परफॉर्मेंस कुछ उतना खास नहीं रहा है। और इनका ये प्लेइंग इलेवन खेल रहा है गाइस, मुझे चेंजेस भी नहीं दिख रहे, ठीक है। बेंच पर ये सब कुछ प्लेयर्स हैं, इनके खेलने के कम चांस लग रहे हैं। एक बहुत अच्छे प्लेयर है गाइस इनके पास बेंच पर, हामिद शाह, पता नहीं टीम क्यों नहीं खिला रही है, बाई चांस इंजर्ड हो सकते हैं।
अगर ये फिट हुए गाइस और खेलते हैं तो ये कमाल के डिफरेंशियल बनेंगे। अभी नीचे स्टैट्स देखेंगे तब आपको पता चलेगा, ठीक है। अभी अगर देखेंगे गाइस चारों मैचेस का अगर आप बैटिंग का परफॉर्मेंस तो कुछ खास नहीं रहा। आ, इनके ओपनर जो है निकोल लाज लेगिस जो कि अच्छे ऑलराउंडर है, अभी तक बैटिंग में कुछ खास नहीं कर पाए। तरनजीत भरज की यहाँ पर दो इनिंग अच्छी आई है जो कि इनके कैप्टन है, 43 एंड 52। बाकी अब्दुल हाशमी की एक 30 नॉट आउट की अच्छी इनिंग आई है। सैफ अहमद इनके लिए सबसे ज़्यादा अच्छे रहे बैटिंग में, 40 एंड 53 नॉट आउट, दो इनिंग इनकी अच्छी आई है। बाकी सानगीब थानी खातस इनके एक यहाँ पर रिसेंट मैच में 29 रन की डिसेंट इनिंग आई है। बाकी किसी प्लेयर का बैट कुछ खास बैटिंग परफॉर्मेंस नहीं रहा है, ठीक है। बाकी जो बेंच के प्लेयर्स हैं गाइस इनके भी बैटिंग का कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहा है। अब अगर बॉलिंग पर आएंगे तो इनका बॉलिंग का लेखा जोखा है गाइस। बॉलिंग में अगर आप देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा बॉलर्स इन्होंने यूज किए, लेकिन पिछले दो मैचेस से ये जो कुछ बॉलर्स हैं यही यूज हो रहे हैं गाइस और ये सब ज़्यादा यूज नहीं हो रहे हैं, ठीक है। तो ये बात का ध्यान रखिएगा। अगर आप देखेंगे बॉलिंग में तो पाँच विकेट यहाँ पर लेगिस गार्ड के पास है तेरह ओवर की बॉलिंग में। सऊद मुनीर के पास तेरह ओवर की बॉलिंग में चार विकेट है। अब्दुल्ला महमूद के पास चौदह ओवर की बॉलिंग में पाँच विकेट है। सैफ अहमद के पास दस ओवर की बॉलिंग में तीन विकेट है। सूर्या अहमद के पास आठ ओवर की बॉलिंग में तीन विकेट है। और एहसान करीमी इनके इन्होंने चार ओवर की बॉलिंग की है, ठीक है, जिनमें इनको कोई विकेट नहीं मिला, ठीक है, लेकिन इकोनॉमिकल रहे। साथ में गाइज आप लास्ट मैच के ओवर भी देख सकते हैं, इससे आपको ये पता चलेगा इस टीम के मेन डेथ बॉलर कौन से हैं। तो गाइज इनके लिए डेथ में दो ओवर पक्का डालते हैं सऊद मुनीर, लास्ट मैच में भी इनका अठारहवां और बीसवां आया था। साथ में दो ओवर सैफ अहमद का भी आता है, सत्तरवां और उन्नीसवां, ठीक है। तो ये दोनों इस टीम के डेथ मेन डेथ बॉलर हैं गाइज, ठीक है। तो ये बात का आप ध्यान रखिएगा। अब आगे बढ़ते हैं गाइज, यहाँ पर हम डेनमार्क के हर एक प्लेयर के टी ट्वेंटी आई करियर के स्टैट्स पर आते हैं। तो गाइज ये आप यहाँ पर डेनमार्क के हर एक प्लेयर के बारे में एकदम अच्छे से जानकारी ले सकते हैं, उनका टी ट्वेंटी आई करियर को स्टैट्स को देखकर। किसी भी प्लेयर का गाइज स्टैट्स मिस नहीं है, आप हर एक प्लेयर के बारे में एकदम अच्छे से यहाँ पर जानकारी ले सकते हैं। यहाँ पर गाइज जिन प्लेयर का स्टैट्स आपको अच्छा लगेगा उनमें आते हैं लेगिस गार्ड, तरनजीत भरज, ठीक है। उसके अलावा गाइज सैफ अहमद, और नीचे अगर मैं आऊँ तो गाइज यहाँ पर सूर्या आनंद का ठीक है, ठीक है, अब्दुल्ला महमूद का ठीक है, सऊद मुनीर का ठीक है, ठीक है। और गाइज यही कुछ प्लेयर्स का स्टैट्स अच्छा है अगर आप मुझसे पूछेंगे तो, ठीक है। और ज़्यादा प्लेयर पर आपको ध्यान भी नहीं देना क्योंकि उनका भी यूज भी नहीं हो रहा है। बाकी हामिद शाह के बारे में मैंने बोला था ये प्लेयर अभी तक नहीं खेल रहा है, इनका स्टैट्स बहुत अच्छा है, चौदह मैच में चार सौ छप्पन रन है, पैंतीस का बैटिंग एवरेज है, साथ में ग्यारह विकेट भी है गाइज। तो ये प्लेयर जब भी खेलता है कमाल का डिफरेंशियल बन जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये बहुत अच्छे ऑलराउंडर है। तो ध्यान रखिएगा गाइज, किसी भी मैच में हामिद शाह आपको खेलते देखते हैं तो आप इनका ध्यान रखिएगा। तो गाइज इस मैच के रिलेटेड जितना भी डेटा स्टैट्स आपको जानना था सब कुछ मैंने एकदम अच्छे से आपको डिटेल में बता दिया है। तो होपफुली गाइज वीडियो आपको पसंद आ रही होगी। अगर गाइज आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो एक लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि गाइज ये सारा डेटा कलेक्ट करने में, इसको लिखने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, ठीक है, बहुत मेहनत लगती है। तो अगर आप एक लाइक करेंगे वीडियो को तो मुझे काफ़ी मोटिवेशन मिलेगा और मैं मैं ऐसे ही गाइस आपके लिए और मेहनत करके और अच्छी अच्छी वीडियोस बनाता रहूँगा। तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले गाइस, और साथ में अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भी। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ऑन करें ताकि आपको आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे।
अब चलिए गाइज यहाँ पर हम अपनी Dream11 की टीम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले गाइज यहाँ पर हम विकेट कीपर सेक्शन पर आएंगे। उससे पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आप सभी को बतानी है गाइज, मैं काफ़ी बार बोलना भी भूल जाता हूँ वीडियो में। गाइज मैं कभी भी आपको टीम कॉपी पेस्ट करना रिकमेंड नहीं करता हूँ, ठीक है। तो ये बात का आप हमेशा ध्यान रखिए। जो जो वीडियो में आपको मैं इन्फॉर्मेशन देता हूँ, स्टैट्स प्रोवाइड करता हूँ, ठीक है, आप सिंपली गाइज वीडियो की analysis पर फोकस करिए, ठीक है, और उसके बाद हो सके तो खुद से टीम बनाने की ट्राई करिए, ठीक है। ये बात का आप हमेशा ध्यान रखिए। विकेट कीपर सेक्शन पर अगर आप आएंगे गाइज तो यहाँ पर आपको ए हाशमी दिखेंगे, ठीक है, जो कि वन डाउन आ रहे हैं। मैकिंटॉश काफ़ी नीचे आएंगे, अगर खेलते भी हैं तो मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, ठीक है। मैथ्यू क्रॉस अभी नहीं खेल रहे, वैसे खेलते हैं तो ये प्लेयर खराब नहीं है गाइस, लेकिन अभी नहीं खेल रहे तो हम ध्यान नहीं देंगे। फिर आते हैं तरनजीत सिंह भरज, यहाँ पर no doubt best batter Taranjit Singh Bharaj है, दो इनिंग ऑलरेडी अच्छा खेल चुके हैं, तो मैं इनके साथ भी जा, जाऊँगा गाइस। लास्ट मैच में भी मैं इनके साथ ही गया था जब इनका सिलेक्शन कम था, और अगेन मैं इनके साथ ही जाऊँगा। बस इनके पास विकेट कीपिंग का एडवांटेज नहीं है, लेकिन बैटर अच्छे यही है गाइस ए हाशमी के कंपेरिजन में, ठीक है, इसलिए मैं इनके साथ ही जाऊँगा। अब आते हैं गाइस बैटर सेक्शन पर, जहां पर मुझे रिकी बैरिंगटन, जॉर्ज मुंसी दोनों मस्ट पिक है, दोनों के बिना बिल्कुल नहीं जाना है। दोनों स्कॉटलैंड टीम के सबसे मेन बैटर है, ठीक है। मुंसे ओपनिंग करेंगे, बैरिंगटन आएंगे टू डाउन पर। फिर नीचे आते हैं गाइस, यहाँ पर आपको मिलेंगे ओ हैरिस, जो कि काफ़ी अच्छा खेले सरप्राइजली यहाँ पर स्कॉटलैंड के लिए, ठीक है, एज ए ओपनर, तो आप इनको भी डेफिनेटली ले सकते हैं सेफ जाने के लिए, ठीक है। मैं अभी नहीं ले रहा हूँ, ये रिस्क हो सकता है गाइस, लेकिन मैं अभी नहीं ले रहा हूँ, ठीक है। ये ये मेरा कॉल है, आपको सेफ जाना हो आप ले सकते हैं। बाकी थाने के सब इनको रिकमेंड नहीं करूँगा, एस असलम को रिकमेंड नहीं करूँगा, ठीक है। किसी प्लेयर पर आपको ध्यान नहीं देना है। आते हैं ऑलराउंडर सेक्शन पर गाइस, जहाँ पर एन डामगढ़, ठीक है, ये वही है गाइस निकोलास निकोलस जिनके बारे में हमने बात किया था, डेनमार्क के ओपनर हैं, ठीक है, ओपनिंग भी करते हैं साथ में बॉलिंग भी करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर है। अभी तक बैटिंग में उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं आया, लेकिन अच्छे प्लेयर हैं, तो इनको लेना बनता है। फिर ब्रैंडन मैकलन है, ये भी काफ़ी अच्छे प्लेयर है गाइस। अभी जो रिसेंटली वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स का मैचेस हुआ है उसमें बहुत अच्छा खेले थे, बैटिंग बॉलिंग दोनों से। यहाँ बॉलिंग कम करें लेकिन बैटिंग से अच्छा खेल रहे हैं, ठीक है, तो इनको भी लेना बनता है। फिर गाइज आते हैं माइकल रिस्क और क्रिस ग्रीप, दोनों गाइज ऑलराउंडर है, बैटिंग ऑलराउंडर आप बोल सकते हैं, ठीक है। स्पेशली माइकल रिस्क ज़्यादा बैटिंग ऑलराउंडर है, बॉलिंग कम ही करते हैं। लास्ट मैच में बॉलिंग मिल गया लेकिन नॉर्मली ज़्यादा नहीं डालते हैं, ठीक है। तो इनको गाइज आप ले भी सकते हैं वरना ड्रॉप भी कर सकते हैं। अगर स्कॉटलैंड की पहले बैटिंग आती है फिर आपके लिए सेफ रहेंगे इनको लेना। अगर पहले बॉलिंग आती है तो फिर आप गाइज रिस्क पर ड्रॉप भी कर सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा क्रिस ग्रीव्स एक और काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर है, लेग स्पिन डालते हैं, रन्स करते हैं। इनका भी recently guys world cup qualifier में परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहा था बैटिंग बॉलिंग दोनों से, तो ये कमाल के डिफरेंशियल बन सकते हैं, स्पेशली अगर स्कॉटलैंड टीम की पहले बैटिंग आती है तो गाइज ये नंबर वन गेम चेंजर रहेंगे इस मैच में, ठीक है, तो आप इनका ध्यान रखिएगा। फिर यहाँ पर एस अहमद आते हैं जो कि बॉलिंग भी कर रहे हैं तीन से चार ओवर, साथ में रन्स भी कर रहे हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर है डेनमार्क के, तो इनको लेना बनता है गाइज, ठीक है। और ज़्यादा प्लेयर यहाँ पर अवेलेबल है, है नहीं, तो हम ध्यान नहीं देंगे। आते हैं गाइस बॉलिंग सेक्शन पर, जहां पर मार्क वाट को लेना बनता है। ये मस्ट पिक है गाइस आपके लिए, बहुत कमाल का बॉलर ये बंदा, डिफरेंट टी ट्वेंटी लीग्स में भी खेलता है, रन्स करना भी जानता है, ठीक है। साथ में सबसे इनकी बड़ी खासियत कि ये स्पिनर है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, फिर भी गाइस ये डेथ में बॉलिंग करना जानते हैं, ठीक है। और स्कॉटलैंड के लिए सबसे मेन बॉलर यही है, ठीक है, तो इनको इनके बिना तो आपको बिल्कुल नहीं जाना।
फिर गाइस आते हैं सौद मुनीर, जो कि डेनमार्क टीम के सबसे मेन डेथ बॉलर है, ठीक है। तो मैं इनके बिना नहीं जाऊंगा, भले ही सिलेक्शन कम है, ठीक है, मैं इनको लेकर ही जाऊंगा गाइस टीम में। बाकी यहाँ पर एल मलिक है, जिनको मैं ज़्यादा नहीं सजेस्ट करूंगा। साफी अंसारी काफ़ी एक्सपीरियंस फास्ट बॉलर है स्कॉटलैंड के, विकेटें निकाली है इन्होंने टूर्नामेंट में, ठीक है, तो मैं इनको टीम में लूँगा, ठीक है। बाकी नीचे से आएंगे तो हमजा ताहिर का मैंने बताया था गाइस, बाई चांस अगर खेलते दिखते हैं तो ये कमाल के डिफरेंशियल बनेंगे, ग्रैंड लीग में मस्ट आए रहेंगे। सिलेक्शन देखिए जीरो परसेंट है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, अगेन बोल रहा हूँ। बाकी फिर सूर्या आनंद आते हैं, इन ये गाइस बॉलिंग ऑलराउंडर है, ठीक है, बॉल यहाँ पर पूरे चार ओवर भी डालते हैं और साथ में रन भी कर सकते हैं सिक्स राउंड पर आकर, ठीक है, तो ये भी एक कमाल के डिफरेंशियल बन सकते हैं, स्पेशली अगर डेनमार्क की पहले बॉलिंग आती है तो, ठीक है, फिर आप इन पर ध्यान दे सकते हैं। बाकी एहसान करीमी है, ठीक है, इनका डेब्यू था लास्ट मैच में, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है, डिसेंट बॉलिंग कराई थी, ठीक है, लेकिन मैं अभी उतना इनको सजेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि इनसे अच्छे बॉलर ए महमूद भी अवेलेबल है हमारे पास, जिनको भी गाइस आप टीम में ट्राई कर सकते हैं, ठीक है, ये भी डिफरेंशियल अच्छे बन सकते हैं अगर डेनमार्क की पहले बॉलिंग आती है तो, क्योंकि इनका भी रिकॉर्ड अच्छा है गाइस, ठीक है, और ख़राब बॉलर नहीं है ये, तो आप इनको भी as a differential player try कर सकते हैं अगर डेनमार्क की पहले बॉलिंग आती है तो। तो एक ये बात का ध्यान रखिएगा यहाँ पर ए महमूद का, ठीक है। बाकी बी करी है, डिसेंट बॉलर है स्कॉटलैंड के, डिसेंट फास्ट बॉलर, मैं उतना अभी रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि इनसे ज़्यादा अच्छे ऑप्शन जी मैन है और इनका परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छा रहा है, टॉप विकेट टेकर है टीम के, तो मैं इनको लेकर जाना पसंद करूंगा, ठीक है। बी करी पर अभी मैं ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहा हूं क्योंकि उतना अच्छा नहीं कर रहे हैं, लेकिन वैसे स्कॉटलैंड की टीम यहाँ पर स्ट्रॉन्ग है, जीतने के भी हाई चांसेस है, पहले बॉलिंग आती है गाइस तो ग्रैंड लीग टीम में आप ट्राई कर सकते हैं। तो अभी गाइस मुझे टीम में एक प्लेयर लेना है, अगर मैं ऑप्शन की बात करूँ तो सेफ है माइकल डिस्क, ठीक है, डिफरेंशियल में है क्रिस ग्रीव्स, ठीक है, और गाइज यहाँ पर क्रिस ग्रीव्स के अलावा एस आनंद है डिफरेंशियल में, ए महमूद है डिफरेंशियल में, और अगर बैटर सेक्शन पर आएंगे तो यहाँ पर हैरिस है सेफ, ठीक है। तो सेफ अगर जाना हो तो आप या तो हैरिस को ले लीजिए या फिर गाइज ले लीजिए माइकल लिस को। डिफरेंशियल जाना हो तो क्रिस ग्रीव्स है आपके पास, एस आनंद है और गाइज यहाँ पर ए महमूद है। तो ये कुछ कॉल है गाइज जो कि फाइनल प्लेयर का आपको लेना है। मैं गाइज ये कॉल पूरे टॉस पर लेने वाला हूँ। अगर डेनमार्क की पहले बॉलिंग आती है, ठीक है, फिर गाइज मैं या तो क्रिस ग्रीव्स को लूँगा या फिर मैं लूँगा गाइज यहाँ पर सूर्या आनंद को, ठीक है। अगर स्कॉटलैंड की पहले बॉलिंग आती है फिर गाइज मैं यहाँ पर ज़्यादा चांसेस है कि हैरिस को लूँगा। तो ये गाइज पूरा टॉस पर डिपेंड करेगा ये कॉल। अभी के लिए मैं यहाँ पर गाइज जा रहा हूँ लेकर क्रिस ग्रीव्स को, ठीक है, लेकिन ये जो फाइनल प्लेयर का कॉल है वो डेफिनेटली चेंज हो सकता है, ठीक है, इसलिए जो फाइनल टीम अपडेट रहेगी गाइज काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी। तो एक बार फिर से रिमाइंड करा रहा हूँ, अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस लिंक पर क्लिक करें और हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करें, वहाँ पर आपको फाइनल टीम अपडेट मिल जाएगी। तो अब बात करते हैं गाइस सीवीसी के बेस्ट ऑप्शन की। तो सीवीसी के बेस्ट ऑप्शन में मुझे जो यहाँ पर अच्छे ऑप्शन दिख रहे हैं, ठीक है, उनमें गाइज यहाँ पर आते हैं जॉर्ज मुनसे, ठीक है। उसके अलावा गाइज यहाँ पर आते हैं मार्क वॉट, ये दो ऑप्शन हो गए। आ, तीसरा ऑप्शन मैं दे सकता हूँ एन डामगढ़। अगर एन डामगढ़ को आप कब गाइस सीवीसी ट्राई करिएगा, जब डेनमार्क की पहले बॉलिंग रहेगी, ठीक है, वरना थोड़े रिस्की हो जाएंगे। इवन एस अहमद अच्छे हैं, इनको भी उसी सिचुएशन में ट्राई करना है अगर डेनमार्क की पहले बॉलिंग रहती है तो, ठीक है। और रिकी बैरिंगटन भी ख़राब नहीं रहेंगे अगर स्कॉटलैंड की पहले बैटिंग रहती है तो, ठीक है गाइस। बाकी ग्रैंड लीग टीम में आप क्रिस ग्रीव्स को सीवीसी ट्राई कर सकते हैं अगर स्कॉटलैंड की पहले बैटिंग आती है तो, क्योंकि बहुत कम लोग ट्राई करेंगे, ठीक है। तो ये बात का आप ध्यान रखिए। अगर गाइस आप मुझसे पूछेंगे ना अभी के लिए, ठीक है, तो बहुत कंफ्यूज हो रहा था मैं कि मैं किसे सीवीसी, सीवीसी करूँ, लेकिन अभी के लिए आ, मैंने अपनी कैप्टनसी दी है यहाँ पर मार्क वॉट को, ठीक है। और वाइस कैप्टनसी मैं काफ़ी सोच रहा था, काफ़ी ऑप्शन थे अवेलेबल मेरे पास, ठीक है। इवन काफ़ी लोग मैकुलन के साथ भी आएंगे, ये भी काफ़ी अच्छे पावर हीटर हैं, आप डेफिनेटली इनको भी बना सकते हैं गाइस। लेकिन ये बॉलिंग नहीं कर रहे इसलिए मैं अभी इनको नहीं दे रहा हूँ, मैं अभी के लिए वीसी कर रहा हूँ मुनसे को गाइस, ठीक है। तो ये अभी के लिए मेरा, ये अभी के लिए मेरी सीवीसी बनते हैं, ठीक है। आपको कुछ चेंज करना हो तो आप कर सकते हैं, ठीक है गाइस। तो बस गाइज आज की इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके बताना बिल्कुल भी ना भूले। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा वीडियो को लाइक करें, ठीक है। अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को ऑन करें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो बस गाइज आज की इस वीडियो में इतना ही। बहुत जल्द मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।